आज हम बात करने लगे हैं नेस्ट के बारे में नेस्ट होता क्या है प्रीमेर प्रो के अंदर आपके पास जितने भी क्लिप्स कंपाइल हो रहे होते हैं आप एक साथ जोड़ होते हैं जिस तरह भी उनकी जो सीवीज होती है अगर आप चाहें तो उनको नेस्ट के अंदर डाल सकते हैं और नेस्ट बैसिक्डि करता क्या है क उस सारे clips को वो एक sequence में या एक virtual clip में बना लेगा आपके पास cuts में timeline जिस तरह show हो रही होगी उस तरह से नहीं होगी और आपके पास एक sequence की सूरत में वो nest की सूरत में आपको वो नजर आएगा nest के फाइदे क्या क्या हो सकते हैं अभी हम practically करके भी देखेंगे और major मैं आपको कुछ points बता दूँ एक तो सबसे पहली चीज़ यह है कि आपके पास अगर बहुत ज़्यादा layers occupy हो रही है और आपको layers बचानी है क्योंकि आपके पास timeline पर जो options होगी audio भी आ रही है, video भी आ रही है, ओपर बाकी monitors भी है या फिर आप यह कह सकते हैं, अगर आप multiple monitors भी यूज़ कर रहे हैं, तो बास दफ़ा आपके पास audio के लिए आपको ज़रा ज़्यादा चाहिए होता है, layers ज़्यादा चाहिए होती है अगर वीडियो में आप सोचें कि अगर आपके पास no clips हैं में भी split screens में आ रहे हैं, चोटे चोटे करके different clips आ रहे हैं तो उसका मतलब तो सीधा सीधा यही होता है कि आपको वो no layers occupy करनी पड़ेंगी और हर layer के उपर वो एक एक clip होगा लेकिन अगर आप nest यूज़ करेंगे तो आप इनको कम कर सकते हैं nest के अंदर भी nest बन सकते हैं, आप वनमें भी 3-3 का set बना दिया है और इसके बाद बाकी layers को बाकी clips को आपने और different layers में रख दिया तो इस तरह से भी आप चल सकते हैं, बाकी nest को आप वीडियो में कर सकते हैं, images में कर सकते हैं, जो भी आपके text के चीज़ें हैं, उसको आप nest बना सकते हैं audio को आप nest नहीं बना सकते हैं, आप वीडियो पे बनाएंगे, as a clip वो उसको बनाएगा और उसके बाद आप further चाहें, तो एक ही nest के उपर effect लगाएं, तो वो सारे clips जो इस nest के अंदर, जितने series और clips होंगे, वो उन सब पर लग जाएगा तो second चीज़ हम ये भी add कर सकते हैं, कि इस वक्त जो आपकी adjustment layer होती है, उसका काम भी ये nest ही कर रहा होता है बहुत सारे और templates में, चीज़ों में आप इसको इसको इस्तमाल कर सकते हैं, कई जफा ऐसा होता है कि template पे पूरी animation बनी होती है, आपने जाकर change करना होता है तो वो भी nest की form में आपको मिलेगी एक और बड़ा important इसका use होता है, वो आप जब अपना warp stabilizer लगाते हैं अपनी shaky footage पे तो अकसर उसमें क्या होता है कि अगर उसकी properties, यानि कि आपने उसकी basic motion scaling अगर छेड़ी भी हो as compared to आपका जो sequence की settings होती है, उससे वो different हो, तो उसके ओपर warp stabilizer काम नहीं करेगा या maybe speed, अगर उसकी change हो clip की, आपने उसको slow motion में किया वा हो या फिर fast किया हो, तब भी आपका अकसर cases में warp stabilizer काम नहीं करता है तो उसके लिए आपको उसको एक nest बनाना पड़ाएगा उस clip को, और उसके बाद warp stabilizer उसके काम करने लगएगा और भी फायदे हो सकते हैं, जितना creatively आप smartly इसको use करेंगे, आप इसको मजीद explore करते जाएंगे थोड़ा सा हम इसको practical देखते हैं तो आपको nest का मैं तरीका बता दूँ किस तरीके से nest किया जाता है और एक हम साथ ये भी apply कर देते हैं कि किस तरीके से हम इन clips को nest के अंदर डालेंगे और किस तरह से हमें layers safe करेगा तो आप देख सकते हैं कि इस वक मेरे पास timeline पर फिलहाल ये CTI जहांपर मेरा है, ये 3 clips हैं इस वक और मुझे बहुत सारी split screens करने और different clips के साथ ही करने तो मैं इनको थोड़ा सा try करता हूँ इस तरह से कि मैं इन पे जाके इनका scale और इनकी position थोड़ी सी इस तरह से align कर देता हूँ इसी के attributes copy करूँगा, next पे paste करूँगा तो मुझे ये same scale, same position में आप देख सकते हैं हो गया, इसको मैं इसके ऊपर रख लूँगा layer के, ताके मुझे exactly इसके साथ ही इसको split screens में लेकर आना है और तीसरा clip मेरे पास ये वाला है, वही same attribute जो copy किया वा था control, alt, v, shot की है, motion select है यहां से, इसको मैं okay करूँगा तो आप देख रहे हैं, same उसी जगह पर वो चला गया और यहां से मैं इसको इसके साथ align करता हूँ अब आप देख रहे हैं, यहां पर काफी ज़्यादा हमारे पास lose area है और यह shoot ही इस तरह से हुआ है, यहां पर मैं इस पर एक effect लगा देता हूँ flip का, और मैं इसको horizontal flip कर देता हूँ तो इस वक्त मेरे पास यह, इस side से मैं इसको और वो जो lose area था, वो जो white area था, वो मैंने अपने main screen से ही उसको बाहर कर दिया अच्छा, तो अब आप देख सकते हैं कि मेरे पास यह 3 clips हैं और यह 3 अलग अलग हैं, अगर मुझे अब इन 3 पर एक ही effect लगाना हो या फिर मैंने और split screens further करनी हो, तो मुझे obviously फिर और उपर layers रखनी पड़ेंगी अगर इस stage पर मैं इसको nest कर दूँगा, जो कि मैंने इसको तीनों को select किया right click किया, और मेरे पास यह nest की option मौझूद है यहाँ पर मैं nest पर click करूँगा, वो आपसे इसका नाम पूचेगा, by default वो एक sequence को आगे लेके चलता रहता है nested sequence 12 इसका नाम है, आप चाहें तो अपनी मरजी का नाम भी रख सकते हैं, इसको हम यहाँ से okay करेंगे इस वक आप देख रहे हैं कि वो जो तीन clips थे, वो इस वक एक nest के अंदर चले गए हैं और इस nest के अंदर पूरा एक sequence है, जो के अगर मैं इसको double click करूँगा, तो आपके पास यह same edit कीवी चीज़, एक अलग से sequence में यहाँ पर खुल चुकी है जो के nested sequence है, इसको मैं चाहूँ तो बंद कर दूँ, और मुझे अगर further कोई change करना हो इसमें, तो मैं तुबारा double click करूँगा, और मैं उसके अंदर जाके change कर लूँगा तो आप देख सकते हैं कि एक चीज़ तो यह भी हो गई, कि एक sequence के अंदर एक आपका पास sub sequence बन गया, और उसको आप किसी भी stage पे जाके change कर सकते हैं अब इसी तरीके से अगर मुझे और भी layers add करनी थी, जो कि मैं यहां से कुछ clip select कर लेता हूँ तो उसमें मेरे पास एक ये clip है, एक मैं इस clip को ले लेता हूँ, और further मैं इस clip को भी select कर लेता हूँ तो आप देख सकते हैं, अभी आप 1, 2, 3, 4, 4th layer पर काम कर रहे हैं, इस वक्त 4th layer तक आप चले गई हैं इससे पहले अगर ये sequence भी आपने nest ना किया होता, तो इसने already दो layers और occupy यहां पर की होती है इनको भी same मैंने उची तरह position करना है, align करना है, तो मैं यहां से इसको copy करता हूँ ताकि मुझे manually attributes जाके change ना करनी पड़ें, इनकी properties, यहां पर मैंने attributes copy paste किये और आप देख रहे हैं, अभी आपको नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि यह layer नीचे पड़ी है, ऊपर वाली layer आपको नजर आ रही है इसको मैं off कर देता हूँ यहां से, और आप देख सकते हैं कि इस वक्त आपके पास, जो यह clip था, यह add हुआ है इसको भी मैं यहां से off करके देख सकता हूँ, कि नीचे वाली मेरे पास वैसे ही चीज़े आ रही है मैं अगर चाहूँ तो इनको भी अब बारी बारी on करके same attributes copy paste कर लूँ क्योंकि उनकी positioning आपको exactly अगर वहीं चाहिए, देखें, आप बलकुल उसी position पर चला गया और इस तरह से third को भी copy किया, और इसके attributes भी यहां पर paste किये इस clip को enable किया, right click से भी कर सकते है, short key मैंने इसकी बनाई वी है, अपनी modify की भी है shift और tilde की, आप उससे भी उसको use कर सकते है आप देखें, इसको flip भी किया हुए, अगर आप चाहें तो flip हटा दें और इस वक्त flip मेरा ख्याल से ठीक ही लग रहा है बीच में अगर आप थोड़ी सी इनकी positioning और चाहते हैं तो आप कर सकते हैं क्योंकि इसमें थोड़ा सा difference है अब आप देख सकते हैं, आपके पास यह तीन अलग layers है और आपको split screens में चाहिए थे यह और आपने इनकी positioning obviously अलग करनी थी, अभी आपने इनको align कर लिया इनको सब को हम थोड़ा सा trim भी कर लेते हैं ताके सब हमारे एक ही उसमें रहें, एक और हम nest बना लेते हैं right click किया nest और आप देख सकते हैं कि इस वक्त मैं इसको अगर मुझे individually उनको adjust करनी की जरूरत नहीं हो रही और मैंने एक ही file को move किया तो वो तीनों clips move हो रहे हैं क्योंकि वो तीनों file उस nest का हिस्सा है further मैं इसको भी चाहूँ तो नीचे कर सकता हूँ और इसी तरीके से मैं और भी screens add कर सकता हूँ तो एक तो यह आपका use हो सकता है तरीका इस तरीके से आप यहाँ पर nest से काम कर सकते हैं आप देख रहे हैं इस वक्त पास 1,2,3,4,5,6 इस वक्त आपके पास 6 different clips हैं और वैसे उनको 6 different layers में होना चाहिए था लेकिन इस वक्त सिरिफ video 1 और video 2 एक nest में मेरे पास यह वाला clip है और दूसरे nest में मेरे पास यह वाला clip है तो दोनों को enable करते हैं मैं further चाहूँ तो इनको भी nest कर सकता हूँ अब इनको nest करने से मुझे क्या फायदा हो सकता है यह totally depend करता है कि आपने क्या treatment करना है maybe मैं यहाँ पर कुछ effect सा बनाने की कोशिश करता हूँ maybe nest को मैंने copy किया उस पूरे को मैंने zoom in कर लिया और मैंने शायद जाके इसको blending mode में कुछ इस तरह तरह चेंज कर लिया तो आप कुछ और भी चीज़े career कर सकते हैं आप इसको अगर चाहें तो आप यहां से keyframe में थोड़ा सा इसको कर सकते हैं इस फ़क मैंने keyframe दिये इसको तो कोई भी किसी किसम का आपने further treatment करना हो तो आप कर सकते हैं आप देख सकते हैं कि दो nest इस फ़क मूव हो रहे हैं और अगर मुझे इस तरह का treatment नहीं चाहिए कि मैं इसको पूरे nest को delete कर दूँ मेरे पास एक nest already यहां पर save है इसमें अगर कोई change करना हो कोई replacement करनी हो तो मैं double click करूँगा यह में आपस तो nest खुल गए कौन से nest में क्या क्या चीजे हैं मैं उसको enable और disable करके देख सकता हूँ और further अगर change करना हो तो उसका double click करूँगा तो मेरे पास उस तरीक से clip आ जाएंगे अगर किसी clip को मैंने यहां पर disable करना है जिस तरह इसको मैंने कर दिया अब आप देख सकते हैं आपके final nested sequence में वो clip इस बक आफ हो चुका है एक तो आपके पस nest का तरीका यह हो सकता है अब इन सब पर आप चाहें तो एक एक ही effect लगा सकते हैं जिस तरह कि adjustment layer पर हम करते हैं उपर रखके तो maybe यहां पर अगर मैं कोई effect लगाता हूँ मैं इनको black and white करना चाहता हूँ तो यहां पर मैं पर स्प्रॉक एंप के नाम से है और भी तरीकों से हो सकता है मैं डिमेटरी से भी कर सकता था लेकिन फिलहाल मैं इसको अगर यहां पर मैं पर saturation की option होती है तो मैंने इस वक saturation इसकी बंद कर दी आपको इस वक बेतरीन तरीके से मुझे लगता है idea हो गया होगा क्योंकि इस वक मैंने एक clip जोके nested मेरा sequence था उसके ओपर मैंने यह effect लगाया है तो जितनी भी videos थी जोके अंदर actually अलग-अलग videos हैं यह आपके सामने यह एक और यह अलग-अलग videos हैं लेकिन वो nested है, nest के अंदर है एक effect लगाने से वो उस पे यह सारी changes आपको नजर आ रही हैं और किसी भी किसम का कोई treatment आपने करना हो, वो ऐज़ा एक ही clip के ओपर सारा लग जाएगा तो एक nest का फायदा यह भी हो सकता है उसके अलावा अगर हमने कोई text पे लगाना हो तो वो भी हम कर सकते हैं अगर मैं quickly यहाँ पर legacy title में जाके अपना एक text लिख लेता हूँ और maybe यह हमारा एक title हो सकता है और इसको मैं यहाँ से off करता हूँ quickly हम एक लिख लेते हैं और इसके spelling university control A से select किया centralized text को यहाँ से centrally align कर सकते हैं font आप चाहें तो यहाँ से change कर सकते हैं कोई भी आपने font यहाँ पर quickly adjust किया तो कोई भी आपका style हो आपने इसको यहाँ से रखा और इसके बाद आप अगर चाहें तो इसके font को भी three size कर सकते हैं खुरा सा मैं इनकी इस तरह से gap पढ़ा दूँ क्योंके मैं इनको manually crop करूँगा में पस legacy title में यह title आ चुका है और इसको मैंने क्या करना है कि अब मैं कुछ इसमें nest का काम करूँगा मैं चाहता तो separately भी लिख सकता था इस वक मैंने क्या किया है इस वक सब कुछ साथ ही लिख लिए है और मैं इनको पारी बारी appear करूँगा मैं crop इस पर लगा सकता हूँ तो crop मैं यहां से लगाने के बाद मुझे पहला text यह appear करना है उसके पाद मैं इसको copy कर लेता हूँ दूसरा text फिर से मैं crop को presents को मैंने किया और इसको मैं चाहूँ तो इसके उपर यहां पर मैं रख लेता हूँ और क्योंकि यह जब appear होगा next वाला तो जो first है वो भी stay करेगा copy किया इसको इदर paste किया और हमारा बस तीसरी चीज है यह crop को हमने इस तरह manually अब मेरे पास इस तरह का text है जो कि मैंने एक ही file में लिख लिए ता और further मैंने उनको यहां पर crop कर दिया पहले मैं चाहता हूँ कि और मैं इसको dissolve भी add कर देता हूँ Ctrl D तीनों को एक साथ पकड़के भी हम यहां से in और out point in के छेड़ सकते हैं और पहले मैं चाहता हूँ कि मेरे पास virtual university और अब इसकी तरह से ही उसका patron है कि virtual university और इसके पात यहां पर मेरे पास आजए presents और उसके पात video editing course तो आप देख सकते हैं कि हमने एक ही टेक्स में लिखा और हमने उसको इस तरह से एक quick sir title कहले हमने बना लिया और यहां पर भी हम इसको fade out भी इस तरह से कर सकते हैं और यह obviously थोड़ा depend कर सकता है कि जिस तरह का आपका नीचे track होगा उस हिसाब से आपने में भी इसका fade out वगारा decide कर लिया अब मैंने इस पर motion देनी है अगर मैं इस वक्त चाहूं एक एक क्लिप पर दे तो सकता हूं लेकिन थोड़ी सी वह out हो जाएगी क्योंकि यह motion अलग से है फिर इस क्लिप पर अलग से और इस पर एक motion देने के लिए मैं इसको करूँगा नेस्ट और अब नेस्ट में यह पूरा क्लिप मेरे पास आप देख सकते हैं इसकी positioning इसकी scaling बगारा मेरे पास यहाँ पर control आ गया है अप फिर इसी तरह से हो रहे हैं वो बारी-बारी अगर आपको लगता है कि यह प्रिजेंट स्वेस्लो आ रहा है आप किसी भी स्टेश पर जाके नेस्ट पर डेवल क्लिक करेंगे और आप इसको यहां से पीछे करेंगे और वो जल्दी आ जाएगा अगले को भी आप चेंज कर सकते हैं और overall भी आपको करना हो तो आप यहा हमारा इतना खतम हो चुका है इसलिए हम इसको यहां से बंद कर देंगे अब मैं इसको क्या करूँगा थोड़ी सी मोशन दूँगा और यहां पर मैंने की फ्रेम एट किया और आखिर तक मैंने यहां पर एक और की फ्रेम पर मैंने इसकी कर दी 70 और next मेरा की फ्रेम है वह र ready है तो इस वक्त चोटे से बड़े के तरफ जाएगा और हम इसको देख सकते हैं इस तरह fullscreen मैं इसको कर लेता हूँ qualities के हम full कर लेते हैं तो आप देख रहे हैं कि जहां तक हमने keyframe दिये थे यहां से लेकर यहां तक कीframe को animate किया था 70-200 इसको और चोटा कर लें आपको और visible difference नजर रहेगा अब हम इसको fullscreen प्ले करते हैं तो आप देख रहे हैं movement continue है पीछे backend पर जो भी fade in fade out हो रहा था या जो चीज पहले और बाद में appear हो रही है वो सब कुछ बेसे ही है और सब पे आपकी एक ही जैसी movement है यह नहीं कि एक पहले आ रहा है एक बाद में आ रहा है एक slow है एक fast है तो यह nest की वज़ज़ से possible हुआ तो यह आपके पास nest के कुछ मैंने आपको usage बता दिया किस तरीके से आप इसको use कर सकते हैं कहां कहां use कर सकते हैं मुझे लगता है कि आप अगर जब इसको मजीद explore करेंगे तो और भी आपको best possibilities best options नज़र आएंगी कि जहांपर आप nest को और बेहतरीन तरीके से use कर सकेंगे practice करते रहें और next lecture में मजीद चीज़ों के उपर बात करेंगे